Speedometer क्या होता है, जो स्पीड को मेजर करता है व्हीकल्स में, वो आगे देखा देखा रहता है ना, वो एरो ऐसे ऐसे घूमता रहता है, पॉजिटिव ही आया तो टाइम तो हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। तो अगर आपका टाइम पॉजिटिव आ रहा है तो आपने ये सारी वैल्यूज सही ली, अगर नेगेटिव आ गया तो सारी वैल्यूज वापस चेक करो, आपने कुछ ना कुछ साइन की गलती की है। कहाँ पे हो सकती है, यहाँ पे हो सकती है। तो अगर v u से बड़ा हुआ तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव आएगा, अगर u v से बड़ा हुआ तो a नेगेटिव आ जाएगा। So hello and welcome back to Physicher. आज हमें lecture-8 चालू करना है मोशन चैप्टर का। इससे पहले हम 7 lectures ऑलरेडी कर चुके हैं। सारे lectures में हमने अभी तक ये, ये सारी चीजें पढ़ ली है। सो, हमने position, speed, velocity, distance, displacement, physical quantities और, और भी बहुत सारी चीजें जैसे एक्सेलरेशन, फिर हमने क्वेश्चंस भी किए इन सारी चीजों के, फिर हमने इक्वेशंस ऑफ मोशन करी, तीनों equation of motion हमारी कंप्लीट हो गई है। फिर हमने अब इस lecture में आज हमें पढ़ना है या फिर हमें करनी है question practising equations of motion पे। पहले वाले question practising वाले lecture में हमने acceleration के पिछले वाले टॉपिक्स जो भी थे इंक्लूडिंग acceleration, उनके सारे बेसिस पे question practising की थी, ठीक है। अगर वो lecture नहीं देखा है तो यहाँ पे आई कार्ड पे क्लिक करके वो lecture देख सकते हो, ठीक है। अब ए वाला जो question practising वाला lecture है उसमें हम equations of motion पे question practising करेंगे, क्योंकि equations of motion पे क्वेश्चंस बहुत आते हैं, मतलब मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चन इस चैप्टर से इसी के आते हैं, या तो ग्राफिकल मेथड पे आते हैं या फिर equations of motion पे आते हैं, ठीक है। तो आज हमें question practising करनी है equations of motion के लिए, मोशन के ऊपर हर एक equation of motion को यूज करके देखेंगे, सारी equations of motion हर एक क्वेश्चन को, आ, हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद में हमारे पास में सारी equations of motion का यूज आ जाएगा, ठीक है। सो start करते हैं अपन। अगर किसी ने प्रीवियस lectures नहीं देखे हैं तो यहाँ पे आई कार्ड पे क्लिक करके आप वो lectures देख सकते हो, ठीक है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट गिवन है। और अगर किसी को स्पेसिफिक क्वेश्चन देखना है lecture में से, नीचे, अ, डिस्क्रिप्शन में क्वेश्चन भी गिवन है विथ इट्स टाइम स्टैम्प, ठीक है। सो आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। सो start करते हैं अपन। सबसे पहला क्वेश्चन है मेरे पास में, a body starts to slide over a horizontal surface with an initial velocity of 0.5 meters per second. Due to friction, its velocity decreases at a rate of 0.105 meters per second square. How much time will it take to will it take for the body to stop? अभी तो मैंने पढ़ा, आप एक बार खुद मन में पढ़ो इस क्वेश्चन को या फिर जोर से पढ़ो इस क्वेश्चन को कि ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमें। थोड़ी देर के लिए पॉज कर दो वीडियो को और, अ, क्वेश्चन को पढ़ो। यहाँ पे जो लिखा हुआ है क्वेश्चन, इसको आप पढ़ो एक बार कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है। पढ़ लिया? चलो अब वापस से पढ़ते हैं। अब body starts to slide over a horizontal surface. धीरे धीरे कट आउट करते हैं अपन इस क्वेश्चन को, फिर हम देखते हैं कि क्वेश्चन हमसे क्या बोलना चाह रहा है। सबसे पहले बोला है कि body start to slide over surface, horizontal surface से स्लाइड होना चालू होती है, ठीक है। So answer first.
A body starts to slide over a horizontal surface. Horizontal कैसा होता है? ऐसा होता है। सो, एक बॉडी इस हॉरिजॉन्टल सरफेस पे स्लाइड होना चालू होती है, ठीक है। मान लो यहाँ पे बॉडी थी, ये बॉडी हो गई हमारी, और वो इस सरफेस पे ऐसे ऐसे स्लाइड करना चालू करती है, ठीक है। फिर आगे क्या दे रखा है, with an initial velocity of 0.5 metres per second square. और यहाँ पे जब ये मोशन चालू हुआ तब इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, 0.5 metre per second. U is equal to 0.5 metre per second. U तो इनिशियल वेलोसिटी होती है। फिर ड्यू टू friction, आराम से आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। Due to friction its velocity decreases at a rate of 0.105 metres per second square. मतलब कि friction एक क्वांटिटी है जो, जो उसकी ये जो वेलोसिटी वो डिक्रीज करती है। अगर इस पे स्लाइड कर रहा है तो एक friction नाम की चीज लगती है, उसकी वजह से इसकी वेलोसिटी डिक्रीज होती है। हमें खाली डिक्रीमेंट से काम है, हमें friction से अभी कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। सो friction के कारण उसकी वेलोसिटी डिक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, ठीक है। कितने रेट से? 0.105 metres per second square. Metres per second square, second square किसकी यूनिट होती है? Acceleration की यूनिट होती है। तो acceleration मेरे को दे रखा है 0.50105 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब देखो मैंने थोड़ी सी गैप छोड़ी है इसकी, देखते क्या होता है। How much time will it take for the body to stop. मान लो ये यहाँ से गई और यहाँ पे चलते चलते कहीं यहाँ पे आई और यहाँ पे रुक गई, तो फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे कितनी हो गई? जीरो। हमें यहाँ से यहाँ तक का ये रेट ऑफ acceleration दे रखा है 0.105 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और हमारे पास में टाइम निकालना है, हमें टाइम निकालना है। क्वेश्चन में क्या निकालना है हमें? टाइम निकालना। अब ये जो मैंने गैप छोड़ी थी, ये गैप क्यों छोड़ी? अब ये acceleration पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव, दो तरीके के acceleration हो सकते हैं ना। देखो फॉर्मूला क्या है मेरे पास में acceleration का, a is equal to v minus u upon t है ना। तो अगर v u से बड़ा हुआ तो acceleration पॉजिटिव आएगा, क्योंकि अगर ये चार हुआ ये तीन हुआ तो three minus four minus three one हो जाएगा, तो पॉजिटिव आएगा। अगर u v से बड़ा हुआ तो a नेगेटिव आ जाएगा, t तो हमेशा पॉजिटिव रहता है तो इससे तो कोई लेना देना है ही नहीं। तो अगर u v u से बड़ा हुआ तो a पॉजिटिव और u v से बड़ा हुआ तो a नेगेटिव। यहाँ पे देखो u बड़ा है v से, देखो v जीरो है और u 0.5 है, तो u बड़ा है v से, तो कैसा साइन आएगा acceleration का? नेगेटिव, तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा, ठीक है। So a is equal to क्या आया? 0.105 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। अब इक्वेशंस, इक्वेशंस ऑफ motion कौन कौन सी है मेरे पास में?
V is equals to U plus A T, S is equals to U T plus half A T square और V square minus U square is equals to two A S. ठीक है, ये मेरे पास में equation of motion, इसको डब्बे में बंद कर देते। अब मेरे को क्या निकालना है, टाइम। डेटा क्या क्या गिवन है यहाँ पे लिख देते हैं। U गिवन है 0.5 meters per second square, 5 meter per second, v is equals to 0, a is equals to minus zero point one zero five meters per second square. ठीक है, यहाँ तक आया बात समझ में। अब टाइम निकालना है हमें, कौन सी इक्वेशंस यूज करूँ? देखो पहली इक्वेशन में क्या है, मेरे को क्या v given है, बिल्कुल गिवन है, u given है, बिल्कुल गिवन है, a given है, बिल्कुल गिवन है, तो मैं क्या t निकाल सकता हूँ इस इक्वेशन से? सो, अब मैं कौन सी इक्वेशन यूज करूंगा, first equation of motion. Second और थर्ड क्यों नहीं की, क्योंकि मेरे को यहाँ पे डिस्टेंस की तो बात ही नहीं की, यहाँ पे तो देखो डिस्टेंस आ रही है, डिस्टेंस की बात करता तो मैं सेकंड और थर्ड इक्वेशन पे जाता ना। So using, uh, first equation of motion, v is equals to u plus at, v कितना है 0 और u कितना है 0.5 प्लस a कितना है माइनस 0.105। अब एक और चीज बताता हूँ थोड़ी देर में, रुको। ये उधर गया माइनस हो गया, ये 0.5 माइनस का हो गया, यहाँ पे माइनस एक चल ही रहा है 0.105 वाला इंटू टी। अब ये क्या होगा, ये माइनस से माइनस हो जाएगा कैंसिल। ये तो पता है ना नॉर्मल फ्रैक्शनल मल्टीप्लिकेशन या फिर नॉर्मल, अ, मैथमेटिक्स या फिर नॉर्मल अलजेब्रा तो आता ही हमें। तो यहाँ पे माइनस से माइनस हो गया कैंसिल, तो टी कितना आया 0.5 अपॉन 0.105। एक ये पॉइंट हटाया तो यहाँ पे 3 जीरो आए और ये पॉइंट हटाया तो यहाँ पे एक जीरो है, क्योंकि एक पॉइंट, अ, पॉइंट के बाद में एक ही है और यहाँ पे पॉइंट के बाद में 3 है। ठीक है, अब ये कैंसिल, ये 5 का कैंसिल, अ, 21, तो टी कितना आया 100 अपॉन 21। इसको और डिवाइड करेंगे फर्दर, सो यहाँ पे डिवाइड करके देख लेते हैं, अ, 4 5 4 4 84, ठीक है, 6 1 16.087, अ, 7, नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन ही कर रहा हूँ और कुछ नहीं कर रहा हूँ मैं, या फिर नॉर्मल डिवीजन ही कर रहा हूँ बस। 3 1 0 आया और फिर 2 6 6, हाँ 6 4.76, तो t is equals to कितना आया 4.76 सेकेंड्स।
तो टाइम कितना लगेगा इसको यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में? फोर पॉइंट सेवन सिक्स सेकेंड। अब मैं एक और चीज क्या बताने वाला था कि अगर देखो यहाँ पे टाइम नेगेटिव पॉजिटिव ही आया तो टाइम तो हमेशा पॉजिटिव ही रहता है, तो अगर आपका टाइम पॉजिटिव आ रहा है तो आपने ये सारी वैल्यूज सही ली, अगर नेगेटिव आ गया तो सारी वैल्यूज वापस चेक करो, आपने कुछ ना कुछ साइन की गलती की है। कहाँ पे हो सकती है? यहाँ पे हो सकती है, ठीक है। अगर यहाँ पे पॉजिटिव ही लेता तो नेगेटिव पॉजिटिव कैंसिल होता ही नहीं, नेगेटिव ही आता तो टाइम नेगेटिव आता, इसलिए मैंने यहाँ पे नेगेटिव लिया। एक और तरीका इसको देखने का, एक और नजरिया, ठीक है। सो ये था हमारे पास में फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है मेरे पास में कि study the v-t table, v-t मतलब velocity time table, and answer the following question, ठीक है। फर्स्ट है मेरे पास में what is the value of a in 0 to 15 seconds. मेरे को टेबल क्या दे रखी है, देखो ये टेबल दे रखी है, मतलब कि वेलोसिटी के साथ में टाइम का रिलेशन दे रखा है। अगर वेलोसिटी 0 है तो 0 सेकेंड पे वेलोसिटी कितनी है, 0, और 5 सेकेंड के बाद में वेलोसिटी कितनी हो गई, 10, अ, फिर 10 के बाद में 15, 15 सेकेंड्स के बाद में 20 हो गई, फिर 20 सेकेंड्स के बाद में वापस 15, फिर 25 पे, अ, 10, फिर वापस ऐसे ऐसे चलता जा रहा है 0। समझ में आया यहाँ तक? सो, मेरे पास में ये ये फैक्टर्स दे रखे हैं एक्सेलरे सॉरी वेलोसिटी के, वेलोसिटी और टाइम के टेबल के। तो मेरे पास में क्या निकालना है, firstly what is the value of a in 0 to 15 second. So 0 से 15 सेकेंड्स तक मेरे पास में इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, आंसर सेकेंड, मेरे पास में इनिशियल वेलोसिटी 0 है, टाइम 0 पे t is equal to 0 पे u कितना है, 0 मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है। और फिर मेरे पास में आगे 0 से 15 सेकेंड्स तक, तो मैं 15 सेकेंड्स तक के टाइम में इस मोशन को जज कर रहा हूं, ठीक है। सो 15 सेकेंड्स तक कितना हो गया, t is equal to 15 second. तो वेलोसिटी 15 सेकेंड्स पे कितनी है, यहाँ पे ग्राफ से इस टेबल से देख के बताओ वेलोसिटी कितनी हो गई, बताओ भैया, 20 मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है। अपने हमें क्या निकालना है, इस 0 से 15 सेकेंड्स के टाइम इंटरवल में एक्सेलरेशन, ठीक है। सो टाइम कितना दे रखा है, 15 सेकेंड, 0 से 15 मतलब 15 सेकेंड्स का टाइम इंटरवल है, और फाइनल वेलोसिटी ये है, इनिशियल वेलोसिटी ये है, एक्सेलरेशन निकालना है। कौन सी इक्वेशन यूज करूँगा, ये वाली, ठीक है। सो यूज करते हैं v is equals to u plus a t, ऐसे लिखना जरूरी है from first equation of motion. V कितना है 20 is equals to u कितना है 0 प्लस a कितना है, a तो निकालना ही है, और t कितना है 15 सेकेंड्स।
So 20 is equals to A into fifteen. So A कितना आया, 20 अपॉन 15। इसको और फर्दर सॉल्व किया तो ए फोर बाय थ्री हो गया। तो ये आएगा 1.33 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। यूनिट लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यूनिट लगाना बहुत इंपॉर्टेंट, इनके एक दो नंबर भी कट जाते हैं, ठीक है। सो, यहाँ पे मेरे पास में आया सेकंड क्वेश्चन का आंसर कि यहाँ, अ, 0 से 15 सेकेंड्स तक कितना टाइम, अ, कितनी velocity हो गई, फिर मैंने उससे फर्स्ट इक्वेशन यूज करके acceleration निकाल दिया टेबल के बाद में, मतलब टेबल गिवन थी उससे मैंने डेटा लिया और मैंने आंसर निकाल लिया, ठीक है। चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन इस तरीके का है कि the speedometer reading of a car are shown below, find the acceleration of the car and its displacement. Speedometer reading मतलब speedometer क्या होता है, जो स्पीड को मेजर करता है व्हीकल्स में, वो आगे देखा, देखा जाता है ना, वो एरो ऐसे ऐसे घूमता रहता है, है ना। सो, हमारे पास में speedometer रीडिंग दे रखी है एक कार की, अ, इस टेबल में। Find the acceleration of the car and its displacement, ठीक है, find the acceleration of the car and its displacement. So answer third है कि मेरे पास में रीडिंग्स दे रखी है, nine, अ, twenty five A M पे वो चला और nine forty five A M पे वो, अ, मान लो उसकी velocity कुछ ऐसी हो गई। Nine twenty five A M पे उसकी velocity थी 36 किलोमीटर पर आवर और nine forty five A M पे उसकी velocity हो गई 72 किलोमीटर पर आवर। इसके मैं आपको दो आंसर बताता हूँ, एक तो acceleration निकालना है और एक displacement निकालना है ना। सो, एक तो acceleration निकालना है और एक displacement निकालना है। डेटा क्या क्या गिवन है मेरे पास में, टाइम गिवन है, है ना, टाइम का स्पैन गिवन है, तो इनिशियल टाइम कितना है 9:25 ए एम और फाइनल टाइम कितना है 9:45 ए एम, यही है, हाँ यही है, है ना। और यहाँ पे velocity कितनी, इनिशियल velocity, यहाँ पे तो इनिशियल टाइम पे इनिशियल velocity, तो इनिशियल velocity कितनी है 36 किलोमीटर पर आवर, और फ-, यहाँ पे फाइनल velocity फाइनल टाइम पे होगी, तो फाइनल velocity कितनी है 72 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब मेरे को क्या निकालना है, displacement और acceleration, मतलब displacement या फिर डिस्टेंस जो भी है, स्ट्रेट लाइन मोशन है, ठीक है। सो टी आई और टी एफ दे रखा है। अब इसमें टाइम डिफरेंस कितना है, यहाँ से यहाँ तक टाइम डिफरेंस कितना है, देखो 9:25 पे और ये 9:45 पे, इनिशियल टाइम 9:25 है और नाइन, अ, फाइनल टाइम 9:45 है, ठीक है। सवा नौ और पौने दस, ये तो आता ही ना आपको ये लैंग्वेज, ठीक है। तो 9:25 से 9:45 तक टाइम स्पैन कितना होगा, इसको इससे माइनस कर दो, तो मतलब 9:45 माइनस 9:25 कितना होगा, 20, ठीक है। तो टाइम मेरे पास में कितना आ गया, 20 सेकेंड्स।
सॉरी 20 मिनट्स, ये मिनट्स में चलते हैं ना, ये, ये वाली डिजिट्स तो मिनट में चलती है। तो 20 मिनट्स का टाइम स्पैन है मेरे पास में। अब यहाँ पे देखो ये किलोमीटर्स पर आवर में ये दोनों वेलोसिटीज, तो मेरे को इसको या तो किलोमीटर्स पर आवर में चेंज करूँ या फिर इसको सेकंड में चेंज करूँ, तो मेरे को इनको भी सेकंड्स और मीटर्स में चेंज करना पड़ेगा, ऐसा यूनिट के हिसाब से भिंडी और आलू को अलग-अलग करना पड़ेगा, है ना। सो 20 मीटर्स पर सेकेंड, 20 मिनट्स है ना, तो इसको या तो सेकंड्स में करूँ या फिर आवर में कर दूँ। तो आवर वाला मेरे पास में बहुत ईजी रहेगा क्योंकि मेरे पास में ये ऑलरेडी किलोमीटर्स पर आवर में गिवन है। तो मैं एक बार आवर वाला करके बताता हूँ, फिर आपको मैं मीटर्स पर सेकेंड का करके बताता हूँ, ठीक है। सो पहला मेरे को निकालना है एक्सेलरेशन। तो इसको अगर मैं ऐसे 20 मिनट से मेरे पास में, तो इसको अगर मैं आवर में चेंज करूँ तो 1 मिनट में, सॉरी 1 आवर में कितने मिनट्स होते हैं, 60 मिनट्स। सो एक मिनट में कितने हो गए, वन अपॉन सिक्सटी आवर्स। क्या किया, डायरेक्ट 60 से डिवाइड कर दिया, ठीक है। सो अगर 20 मिनट्स है तो 20 से मल्टीप्लाई कर दो, तो 20 मिनट्स में कितने हो गए, 20 अपॉन सिक्सटी आवर्स। इसको और सॉल्व किया तो वन अपॉन थ्री आवर आ जाएगा मेरे पास 20 मिनट्स में, ठीक है। So one by three hour होता है 20 मिनट्स, ठीक है, आवर की फॉर्म में। अब मेरे को क्या निकालना है यहाँ पे, एक तो एक्सेलरेशन निकालना है, तो एक्सेलरेशन के लिए मैं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन ही यूज कर लेता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन ही, from first equation of motion, ठीक है, from first equation of motion v क्या है 72 किलोमीटर पर आवर, यू क्या है thirty six, 36 kilometre per hour, a कितना है, ए तो निकालना ही है, और टाइम कितना है वन अपॉन थ्री आवर्स, ठीक है। सारी ऐसा ही, मतलब उसके यूनिट्स में ही है, ठीक है। उसको इधर भेजा तो 72 minus thirty six is equal to A into three, ये हो जाएगा 36 is equal to A into one upon three. So ये हो जाएगा A is equal to one zero eight kilometres per hour square, ठीक है। अब ये तो आ गया मेरे पास में किलोमीटर्स पर आवर स्क्वायर में, ठीक है। अब ऐसे ही मैं displacement में निकालता हूँ। अब displacement के लिए मैं कौन सी चीज करूँ, चीज यूज करूँ, ये या फिर ये। देखो मैं क्या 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 डेटा गिवन है उस हिसाब से मैं देखूँगा कि मैं कौन सी इक्वेशन यूज कर सकता हूँ। सबसे पहले देखो क्या मेरे पास में एस गिवन है, सॉरी एस तो निकालना है, तो फर्स्ट इक्वेशन, सेकंड और थर्ड में से you given है क्या, you given है, ये रहा। टी गिवन है क्या, टी भी गिवन है, ये रहा। ए गिवन है क्या, ए भी गिवन है, ए निकाल लिया यहाँ पे मैंने। और टी भी, अ, वो टी तो गिवन ही है। और नीचे देखो थर्ड इक्वेशन में वी मेरे पास में गिवन है, यू मेरे पास में गिवन है, ए निकाल लिया है और एस निकालना है। तो मैं दोनों इक्वेशंस यूज कर सकता हूँ, ठीक है। सो दोनों इक्वेशन एक बार यूज करके देखते हैं। सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन में s is equal to U कितना है 36 इंटू टाइम है one upon three plus, uh, half into A, acceleration कितना है 108, into time का स्क्वायर, वन अपॉन थ्री का स्क्वायर। सो इसको सॉल्व किया तो ये आया one two twelve plus half into one zero eight into one upon nine. इसको और सॉल्व किया तो वन टू सिक्स, तो ये हो जाएगा एटीन किलोमीटर, ठीक है, क्योंकि ये किलोमीटर वाली यूनिट्स में ही चल रहा है। तो ये एस कितना हुआ, एटीन किलोमीटर। अब क्रॉस चेक करने के लिए मैं थर्ड इक्वेशन यूज कर सकता हूँ। देखो क्रॉस चेक करता हूँ, थर्ड equation of motion मैं कहाँ पे यूज करूँ, यहाँ पे यूज करता हूँ। Third equation of motion v square minus u square is equal to two A S. V कितना है, 72 किलोमीटर पर आवर, 72 का स्क्वायर, और यू कितना है 36, तो यू का स्क्वायर मतलब 36 का square is equal to two into A, A कितना है 108 इंटू एस, ठीक है। अब यहाँ पे मैं दो चीजें कर सकता हूँ, या तो इनका स्क्वायर निकाल के सब्ट्रैक्ट करूं, या फिर इसमें एक आइडेंटिटी यूज कर लूं, that is A square minus B square is equal to A plus B into A minus, ठीक है। ये ज्यादा इजी रहेगा ना मेरे लिए, ये तो आइडेंटिटी तो पता ही है हमें, ठीक है। सो यहाँ पे मैं यूज करता हूँ आइडेंटिटी 72 प्लस 36 into 72 minus 36 is equal to two into one zero eight into S, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास में ये आया। अब देखो 72 प्लस 36 कितना होगा, 8, 108 इंटू ये कितना होगा 36 is equal to two into one zero eight into S. ये कैंसिल हुआ, ये भी कैंसिल हुआ इससे, अ, 18 टाइम्स, तो एस इज इक्वल टू कितना आया यहाँ पे भी 18 किलोमीटर। तो यहाँ से भी यही आ रहा है और यहाँ से भी आया, तो क्रॉस चेक हो गया वापस से। अब एग्जाम में लिखने के लिए आप एक ही मेथड यूज करोगे, क्रॉस चेक करने के लिए आप रफ वर्क में यूज करके क्रॉस चेक कर सकते हो, ठीक है। सो ये तो आया किलोमीटर्स पर आवर या फिर किलोमीटर्स की फॉर्म में। अब मैं मीटर्स पर सेकंड की फॉर्म में निकालता हूँ, ठीक है। मीटर्स पर सेकंड की फॉर्म में क्या आएगा, देखो यहाँ पे 18 किलोमीटर आ रहा है, वहां पे कितना आएगा, 18 किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करूंगा कितना होगा, 1000 से मल्टीप्लाई करता हूँ ना, पता है ना ये तो, है ना, 1 kilometre is equal to 1000 metres, है ना। सो, अ, 18,000 किलोमीटर्स आएगा मेरे पास में, 18,000 मीटर्स आएगा। देखते आता है कि नहीं आता है, ठीक है। सो, ध्यान से देखो, यहाँ पे मेरे पास में ये 20 मिनट्स है, तो एक मिनट में कितने होते हैं, 60 सेकेंड्स। सारे को सेकेंड्स और मीटर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा ना। सो यहाँ पे 20 मिनट्स में कितने हो गए, 20 इंटू सिक्सटी, that is one two double zero second, one two double zero seconds. अब यहाँ पे देखो u है मेरे पास में किलोमीटर्स पर आवर में, अब मैं इसको चेंज करूंगा मीटर्स पर सेकंड में। कैसे करूं, देखो u को मैं ऐसे लिख सकता हूँ thirty six into one kilometre upon one hour, ऐसा ही है ना, किलोमीटर पर आवर है, आर डिवाइड में, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ। तो ये एक किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं, वन थाउजेंड है ना, और वन आवर में कितने सेकेंड्स होते हैं, देखो सिक्सटी से ए, वन आवर में सिक्सटी मिनट्स और वन मिनट में सिक्सटी सेकेंड्स, तो सिक्सटी मिनट्स में कितने हो गए, सिक्सटी इंटू सिक्सटी, सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दिया, सो सिक्सटी मिनट्स यहाँ पे आ गया मेरे पास में, तो सिक्सटी मिनट्स किसके इक्वल था, वन आवर के। सो मेरे पास में वन आवर कितना आया, सिक्सटी इंटू सिक्सटी के equal seconds. So thirty six into U, इसको सॉल्व किया तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, सो कितना आया thirty six into ten upon thirty six, इसको और सॉल्व किया तो फाइव बाय एटीन आया। तो अगर आपको डायरेक्ट मीटर्स पर सेकंड में कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर को, तो डायरेक्ट फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। So thirty six into five by eighteen कितना होगा, two ten metres per second, ठीक है। तो यू कितना आएगा, टेन मीटर्स पर सेकेंड। यहां तक आया समझ में। अब आगे बढ़ते हैं v की तरफ। V को कैसे करेंगे, v को भी ऐसे ही करेंगे। अब मैं डायरेक्ट ऐसे नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्ट अब ये तो हमने निकाल दिया, डायरेक्ट फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे। सो फाइव बाई एटीन से इसको मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा, देखो seventy two into five by eighteen, ये होगा फोर से मल्टीप्लाई, सो v कितना आएगा, v कितना आएगा ट्वेंटी मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है। फोर से मल्टीप्लाई होता है ना ये, ठीक है। तो v कितना आया ट्वेंटी मीटर्स पर सेकेंड, u कितना आया टेन मीटर्स पर सेकेंड और t कितना आया ट्वेल्व हंड्रेड सेकेंड। सो मैं अब निकालता हूँ एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट या फिर डिस्टेंस। चलो v is equal to first equation of motion, v is equal to u plus a t, ठीक है। सो v कितना है ट्वेंटी, u कितना है, u कहाँ गया भैया टेन, प्लस a कितना है, a तो निकालना है, और टेन t कितना है ट्वेल्व हंड्रेड सेकेंड्स, ठीक है। सो इसको सॉल्व किया मैंने, सो कितना आएगा ये twenty minus ten is equal to A into twelve hundred, A ये होगा टेन, ये डिवाइड में गया तो ट्वेल्व हंड्रेड, तो ए कितना आया one upon one twenty metres per second. इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही ऐसे भी छोड़ सकते हो। सो ए कितना है मेरे पास में फाइनली One twenty, one upon one twenty metres per second square, ठीक है। अब क्या निकालना है, displacement या फिर डिस्टेंस, ठीक है। सो displacement या फिर डिस्टेंस के लिए कौन सी सेकंड इक्वेशन या फिर थर्ड, कोई सी भी यूज कर सकता हूँ, मैं सेकंड ही यूज कर लेता हूँ। So second equation of motion क्या है मेरे पास में, कहाँ गई कहाँ गई कहाँ गई, S is equal to U T plus half A T square, ठीक है। एक एक करके वैल्यू लिखते हैं। S is equal to U कितना है टेन प्लस इंटू टी कितना है ट्वेल्व हंड्रेड। बहुत कॉम्प्लिकेटेड सवाल है, है ना, कैलकुलेशंस बहुत करनी, कोई बात नहीं। हाफ ए कितना है one upon one twenty into T कितना है ट्वेल्व हंड्रेड का स्क्वायर, ठीक है। आगे सॉल्व करते तो ये कितना आएगा, ये इससे मल्टीप्लाई हुआ twelve thousand plus half into one upon one twenty into twelve hundred into twelve hundred, ठीक है। इसको सॉल्व किया, वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, ट्वेल्व से ये कैंसिल हुआ टेन टाइम्स, ठीक है। इसको और सॉल्व करेंगे तो ये फाइव टाइम्स होगा, इसको और सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड प्लस ये हो जाएगा सिक्स थाउजेंड, ठीक है। ट्वेल्व फाइव से सिक्सटी होता है तो ये सिक्स थाउजेंड हो गया। सो ये आएगा कितना, एटीन थाउजेंड मीटर्स। देखो मैंने पहले जो प्रेडिक्शन की थी वही आया ना। सो मीटर्स पर सेकंड में कन्वर्ट करने के बाद में भी वही आंसर आ रहा है, ठीक है। यूनिट्स को चेंज करके जो भी आंसर निकालना है, मगर आंसर वही आ रहा है, ठीक है। यूनिट्स चेंज हो रही है बस, ठीक है, उस हिसाब से वैल्यूज चेंज हो रही है, बाकी मेजरमेंट्स वही है। समझ में आया मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? सो, अभी तक के लिए हमने अभी तक क्या पढ़ा, तीन क्वेश्चंस कर लिए। आगे चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। कैसे यूज की सारी इक्वेशंस पता चला, क्रॉस चेक कैसे करना है वो भी पता चला। चलो अब चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। पहले मैं आपके लिए एक और चीजें लिख देता हूँ यहाँ, यहाँ पे जो भी हमने अभी तक पढ़ी है या फिर जो भी हमारे पास में इजी पड़ता है ताकि डायरेक्ट फॉर्मूलाज है, है ना। अगर मेरे को किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो किससे मल्टीप्लाई करूंगा, फाइव बाई एटीन। ये लिख लेना आप अगर कहीं पे लिखना हो तो, multiply by five by eighteen. और अगर इसका उल्टा करना हो तो मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना हो तो इसका उल्टा कर देना, एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर देना, मल्टीप्लाई बाय एटीन बाय फाइव, ठीक है। चलो अब, अब और क्या क्या था, और तो कुछ नहीं था, चलो ठीक है। सो अब मेरे पास में क्या है, फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन है, कहा गया कहा गया कहा गया फोर्थ क्वेश्चन।
फोर्थ क्वेश्चन कहाँ गया, मेरे को मिल ही नहीं रहा है फोर्थ क्वेश्चन। फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, अच्छा थर्ड, थर्ड को दो थर्ड दे दिए मैंने। चलो फोर्थ क्वेश्चन है मेरे पास में, a train accelerates uniformly from 36 to 72 kilometres per hour in 20 seconds, find the distance travelled. Answer आसान सा क्वेश्चन है। A train accelerates from 36 kilometre per hour to 72 kilometre per hour in, uh, कितने सेकेंड्स, 20 सेकेंड्स, ठीक है। So find the, uh, distance travelled by the train in that time interval, ठीक है। सो यहाँ पे ट्रेन चालू हुई और यहाँ तक गई, पहले थी velo-, velocity sixteen, thirty six kilometre per hour, फिर हो गई 72 किलोमीटर पर आवर, और इधर टाइम कितना लगा, t is equal to 20 seconds. मेरे को क्या निकालना है, एस निकालना है। कौन सी इक्वेशन यूज करूंगा, देखो डेटा क्या क्या गिवन है, you given है, v given है, t given है और s नहीं है। क्या ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ? नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास में एक्सेलरेशन तो है ही नहीं। क्या ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ? नहीं कर सकता क्योंकि इधर भी एक्सेलरेशन नहीं है। तो मेरे को एक्सेलरेशन पहले निकालना पड़ेगा ताकि मैं दोनों, या फिर या तो ये यूज करूँ या फिर ये यूज करूँ, ठीक है। तो पहले हम एक्सेलरेशन निकालते हैं। कैसे निकालेंगे? फर्स्ट equation of motion से, क्योंकि मेरे पास में ये गिवन है फाइनल वेलोसिटी, u given है इनिशियल वेलोसिटी, a नहीं निकालना है और t भी गिवन है। डेटा को देखो फिर आप जज करो कि आपको क्या निकालना है, फिर आपका आंसर आ जाएगा आराम से, ठीक है। 51 मिनट्स हो, नहीं I guess 30 minutes या फिर 25 मिनट्स हो सक-, हो चुके हैं। I hope ये माइक्रोफोन बंद नहीं हो जाए। चलो u कितना है 36। अब ये देखो टाइम मेरे पास में सेकंड्स में, तो इसको भी सेकंड्स या फिर मीटर्स पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये देखो डायरेक्ट फॉर्मूला फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो u is equal to thirty six into five by eighteen कितना होगा, 10 meters per second. V is equals to seventy two into five by eighteen, four, v is equals to 20 meters per second. अब निकाल लेते हैं एक्सेलरेशन। चलो क्या है first equation of motion, from first equation of motion, from first equation of motion v is equals to u plus a t, है ना। From first equation of motion v is equals to u plus a t, v क्या है 20, u कितना है 10, प्लस a कितना है, a कहाँ गया, a तो निकालना ही है, और t कितना है 20 सेकेंड।
ठीक है, सो इधर गया 20 minus 10, that 10 minus 20 that is 10 is equal to A into 20। इधर से कैंसिल हुआ तो ए कितना आया, 1/2 meters per second square, half metre per second square. इसको और ऐसे सॉल्व कर सकते हैं 0.5 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, यहाँ तक आया बात समझ में। अब हम चलते हैं, अ, आगे, displacement निकालना है, acceleration थोड़ी निकालना था, displacement निकालना था। सो, एक मैं यूज करता हूँ, अ, सेकेंड equation of motion और एक मैं यूज करता हूँ third equation of motion. Parallel चलाते देखते हैं आंसर आता है कि नहीं आता है, दोनों में same. S is equal to U T plus half A T square और V square minus U square is equal to two A S. ठीक है, V square minus U square is equal to two A S. अब, अ, अब हमारे पास में एस कित-, एस तो निकालना है, यू कितना है 10, टाइम कितना है 20 प्लस हाफ acceleration कितना है 1/2 या फिर 0.5। ठीक है, और टी कितना है 20 का स्क्वायर, और we square, we कितना है 20 इसका स्क्वायर माइनस 10 का स्क्वायर, you तो 10 है, और 2 इंटू acceleration कितना है 1/2 इंटू एस। ठीक है, चलो आगे करते हैं इसको। इसको सॉल्व किया तो ये कितना आएगा 200 प्लस 1/4 इंटू ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी। ठीक है, उसको सॉल्व किया तो इसमें A square minus B square वाला फॉर्मूला यूज करूंगा। A square minus B square is equal to A plus B into A minus B. ठीक है, ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकता हूं मैं। सो 20 plus 10 into 20 minus 10 is equal to, ये सब कैंसिल हो गया, सो ये कितना आया एस के इक्वल। ठीक है, इसको सॉल्व किया तो 200, ये कैंसिल हुआ 5 टाइम्स, तो ये कितना हो गया 100। उसको सॉल्व किया तो ये कितना हुआ twenty, thirty into ten is equal to S, ये हो गया 300 और ये भी हो गया 300, दोनों से आंसर सेम आया। ठीक है, सो ये था हमारे पास में फोर्थ क्वेश्चन। ठीक है, अभी तक के लिए फोर्थ क्वेश्चन हुआ है हमारे पास में, अभी तो बहुत सारे बाकी है। एट्थ, एट्थ क्वेश्चन है, देखते हो पाते या नहीं हो पाते। फिफ्थ क्वेश्चन है मेरे पास में, देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है मेरे को। फिफ्थ क्वेश्चन है मेरे पास में, brakes applied by a car produces an acceleration of 6 meters per second square in the opposite direction of the motion. If the car takes 2 seconds to stop after the application of brakes, then calculate the distance traveled during this time. क्या बोल रहा है, वापस से पढ़ो पॉज करके एक बार। पढ़ लिया? पढ़ना पड़ेगा, चलो पढ़ो।
पढ़ लिया, ठीक है। So brakes apply to a car produces an acceleration of 6 meters per second square, ठीक है। तो चलो एक्सेलरेशन लिख ही देते हैं, क्या दे रखा है मेरे को, answer fifth, brakes apply to a car, uh, 6 meters per second square. यहाँ पे देखो वापस से गैप छोड़ रखी है मैंने। So apply to an car, uh, produces an acceleration of 6 meters per second square in opposite to the direction of motion, ठीक है, इस डायरेक्शन के ऑपोजिट, मतलब यहाँ से बॉडी इधर की डायरेक्शन में चल रही है तो, तो एक्सेलरेशन ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है। अब इसका क्या सेंस है आगे पता चलेगा, ठीक है। So if the car takes 2 seconds to stop after, after the application of brake, calculate the distance traveled during this time, ठीक है, calculate the distance travelled during this time. So v, u मेरे पास में दे रख, u मेरे पास में नहीं दे रखा है, t इधर इसको लगता है 2 सेकेंड, मतलब यहाँ पे जो भी वेलोसिटी थी यहाँ से ब्रेक अप्लाई होना चालू है और v हुआ 0, ठीक है। तो पहले कुछ वेलोसिटी से चल रहा था इनिशियल वेलोसिटी, और धीरे धीरे 2 सेकेंड बाद में उसकी वेलोसिटी हो गई 0। सो मैंने बोला था देखो अगर u v से बड़ा है तो एक्सेलरेशन होगा नेगेटिव, और अगर v u से बड़ा है तो एक्सेलरेशन होगा पॉजिटिव। इसको और डब्बे में बंद कर दो, ठीक है। सो यहाँ पे u बड़ा ही होगा, कुछ तो वेलोसिटी होगी ना। सो यहाँ पे u बड़ा है और v छोटा है तो एक्सेलरेशन कैसा होगा, नेगेटिव। ये सेंस है ऑपोजिट डायरेक्शन का। अगर एक्सेलरेशन ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है जिसको हम बोलते हैं रिटार्डेशन, तो अगर एक्सेलरेशन नेगेटिव डायरेक्शन में होता है या फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में होता है तो उसको माइनस के साइन से लेते हैं, ठीक है, उसको रिटार्डेशन बोलते हैं हम, ठीक है। सो वी, अ, देखो क्या निकालना है, एस निकालना है। क्या मेरे पास में कौन सी इक्वेशन यूज करूंगा, ये यूज कर सकता हूँ क्या, देखो कर, कर सकता हूँ। ए गिवन है, ए गिवन है, यू गिवन है, नहीं गिवन है, टी गिवन है, चलो टी गिवन है, तो मैं second equation of motion use नहीं कर सकता। थर्ड पे आओ, वी गिवन है, हाँ गिवन है, यू गिवन है क्या, नहीं गिवन है, तो ये भी यूज नहीं कर सकते। तो मेरे को यू की वैल्यू तो निकालनी ही पड़ेगी। देखो कैसे निकालते हैं, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन हमें हेल्प करेगी। Using first equation of motion कि देखो v गिवन है, हाँ, u निकालना है, हाँ बिल्कुल निकालना है, a गिवन है, हाँ, और t भी गिवन है 2 सेकेंड्स, तो मैं u निकाल सकता हूँ, ठीक है। सो v के, v is equal to u plus a t, v कितना है 0, u निकालना है, प्लस a कितना है माइनस सिक्स इंटू टू, ये हो जाएगा u माइनस ट्वेल्व जीरो, u कितना होगा उधर गया तो 12 मीटर पर सेकेंड। ज्यादा तेज तो नहीं हो रहा है ना, ठीक है, आराम आराम से कर रहे हैं हम। तो u कितना है 12 मीटर्स पर सेकेंड। अब मैं कोई सी भी इक्वेशन यूज कर सकता हूँ, ठीक है, वापस से पैरेलल चलाते हैं।
वापस से पैरेलल चलाई मैंने, सेकेंड थर्ड। सेकेंड क्या है, S is equal to U T plus half A T square, और ये क्या है V square minus U square is equal to two A S, ठीक है। So S is equal to U कितना है 12 into T two, two seconds कहा गया 2 सेकेंड्स, और प्लस हाफ ए कितना है माइनस सिक्स, माइनस या फिर ये साइन का बहुत ध्यान रखना हमें, है ना, और 2 की, अ, टी कितना है 2, 2 का स्क्वायर, और वी कितना है यहाँ पे 0 का स्क्वायर माइनस यू कितना आया 12 का square is equal to 2 into A, A कितना है माइनस सिक्स इंटू एस, ठीक है। So S is equal to इसको मल्टीप्लाई किया तो 24 प्लस यहाँ पे एक माइनस चल ही रहा है, सिक्स का six by two into two into two, ठीक है, ये कैंसिल हो गया, और 0 का square 0 minus twelve into twelve का, ट्वेल्व का स्क्वायर मतलब twelve into twelve minus two into six into S, ये माइनस सिक्स चल ही रहा है, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो ये 2 टाइम्स ये कैंसिल हो गया, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो ये कितना आएगा 24 माइनस ट्वेल्व, और इसको किया तो ये कितना आएगा, अ, माइनस ट्वेल्व, ठीक है। सो ये होगा 12 मीटर, यहाँ पे माइनस एस है ना, ये माइनस और ये माइनस, तो माइनस से माइनस कैंसिल हुआ तो ये भी कितना आया 12 मीटर, ठीक है। सो दोनों इक्वेशन से मेरे पास में एक ही वैल्यू है, ठीक है। सो डिस्टेंस ट्रैवल कितनी हुई 12 मीटर, मतलब कि अगर ये वाला ब्रेक लगाता है 2 सेकंड बाद में स्टॉप होता है, एक्सेलरेशन इसकी वैल्यू ये है, तो ये इतनी डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, ठीक है। सो ये था हमारे पास में फिफ्थ क्वेश्चन। सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है मेरे पास में, सिक्स्थ क्वेश्चन मेरे पास में, velocity of a train changes from 20 metres per second to 25 metres per second when it accelerates at the rate of 2 metres per second square. Find the distance travel covered by the train. बहुत इजी क्वेश्चन है। The velocity of a train changes from, answer six, velocity of a train changes from train, train होता कुछ भी होता, मेरे को तो डेटा पे फोकस करना है, ठीक है। So train changes from 20 metres per second to 25 metres per second. तो यहाँ पे मान लो 20 मीटर्स पर सेकेंड थी और वो कुछ डिस्टेंस चली और यहाँ पे हो गई मान लो 25 मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है। और किस रेट से चेंज हुई, एक्सेलरेशन कितना है 2 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, कितना है 2 ही है ना, हाँ 2 ही है। अब मेरे को क्या निकालना है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस। कौन सी इक्वेशन यूज करूँ, देखो पहली वाली इक्वेशन में डिस्टेंस का कुछ है क्या रोल, नहीं है, तो पहली वाली तो पहले ही हटा दो, ठीक है। एस में सेकंड वाली में जाओ, एस निकालना है, यू गिवन है क्या, हाँ, टी गिवन है क्या, नहीं है, तो टी भी नहीं यूज, सेकंड भी नहीं यूज कर सकते। थर्ड पे आओ, वी गिवन है, फाइनल वेलोसिटी हाँ गिवन है, यू गिवन है, हाँ, इनिशियल वेलोसिटी, ए गिवन है, हाँ, तो एस निकाल सकता हूँ। तो third equation of motion use करूंगा। तो ऐसे देखना आपकी कौन सी इक्वेशन यूज करनी है, ठीक है। सो।
Using third equation of motion, v square minus u square is equals to 2as. V कितना है 25 मीटर्स पर सेकेंड, u कितना है 20 मीटर्स पर सेकेंड, a कितना है 2 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर और s हमें निकालना है। ठीक है, सो यहाँ पे आ जाओ, v कितना है 25 का स्क्वायर माइनस, uh, u 20 का square is equal to 2 into A कितना है 2 इंटू एस। इसको ऐसे सॉल्व करूंगा क्या मल्टीप्लाई करके? नहीं, वो वाली, वो वाली आइडेंटिटी यूज करूंगा, 25 प्लस 20 इंटू 25 माइनस 20, ठीक है, 2 इंटू 2 इंटू एस, ये होगा 25 इंटू 25 प्लस 20 कितना होगा था 45, ये होगा 15, सॉरी 5, इधर 4 चल ही रहा है, 2 इंटू 2 4 हो गया, तो 4 into S is equal to ये कितना आया 5 2 25, ठीक है, तो एस एस कितना है 225 अपॉन 4। इसको और फर्दर सॉल्व किया तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, नहीं फाइव फोर पॉइंट टू फाइव मीटर, ठीक है। नॉर्मल डिवीजन आता है ना, डिवाइड करके बता देता हूँ मैं आपको। फिर 225 को 4 से डिवाइड किया तो क्या आएगा, इसको 5 से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे 20 बचा कितना 25, इसको 6 से मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे बचा 1 पॉइंट हटा, पॉइंट लगाया 0 आया, 2 से मल्टीप्लाई किया 8, यहाँ पे 2 बचा और एक पॉइंट लगाया, अ, मतलब 0 लगाया, तो यहाँ पे 5 से मल्टीप्लाई किया 20 0, ठीक है। ऐसे डिवाइड करना तो आता है ना मैं, तो फोर्टी, फिफ्टी सिक्स पॉइंट, सॉरी यहाँ पे फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव है ना, तो फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव आएगा आंसर मीटर्स में, ठीक है। अब इसको क्रॉस चेक करने के लिए आप एक और चीज़ कर सकते थे कि यहाँ से टाइम निकालो फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से, फिर आप इसमें भी पुट करके देखो एस की वैल्यू वही आ रही है क्या, तो यही आएगी, ठीक है। सो ये था हमारे पास में fifth question, sixth question, seventh question की तरफ चलते हैं। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, और ये है एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अ, कहाँ है सिक्स्थ क्वेश्चन, सेवेंथ क्वेश्चन है ना। अ, an object starting from rest travels 20 meter in first 2 seconds and, and 160 meter in the next 4 seconds. What will be the velocity after 7 seconds from start? ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे को, देखो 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 वैल्यूज क्या क्या गिवन है, ध्यान से देखो। सबसे पहले मेरे को क्या वैल्यू गिवन है, अब बॉडी स्टार्ट्स फ्रॉम रेस्ट, तो यहां से स्टार्ट करी तो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे कितनी है, 0। धीरे धीरे क्वेश्चन के डायग्राम को फ्रेम करो। Uh, body starts from rest travels, uh, 20 meter, 20 meter तक चली, कितने सेकंड्स में? 2 सेकंड्स में, ठीक है। फिर, अ, फिर क्या है, and next 160 metres in next, uh, 4 seconds. तो यहाँ पे फिर 160 मीटर्स चली, ये यहाँ से यहाँ तक का टाइम है 4 सेकेंड। हमें क्या निकालना है, uh, calculate what will be the velocity after 7 second from start. यहां से 7 सेकेंड्स के बाद में, यहां से कितना है 2 प्लस 4 6 और एक और सेकेंड यहाँ पे 1 सेकेंड तक, ठीक है। सो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, ठीक है, आई बात समझ में। अब मैं क्या करता हूँ, देखो वेलोसिटीज के नाम पे मेरे पास में क्या क्या गिवन है, ये गिवन है, यहाँ की इनिशियल वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी कुछ गिवन नहीं, ना तो एक्सेलरेशन गिवन है, ठीक है। सो मैं पहले एक्सेलरेशन निकालूंगा। देखो पहले इस वाले मोशन को देखो, पहले इस वाले मोशन को देखो, यहां से यहां तक क्या मेरे पास में, अ, u है, हाँ बिल्कुल है, 0 मीटर्स पर सेकेंड। क्या मेरे पास में t है, बिल्कुल है, 20 मीटर 2 सेकेंड्स। क्या मेरे पास में s है, 20 मीटर। तो क्या मैं a निकाल सकता हूँ? कैसे निकालूंगा, देखो, देखो कैसे निकालूंगा। फर्स्ट इक्वेशन से ये निकाल सकता हूँ, हाँ बिल्कुल निकाल सकता हूँ, मगर उसमें फाइनल वेलोसिटी चाहिए होती है, इधर है क्या, नहीं है, तो फर्स्ट इक्वेशन यूज नहीं कर सकता। सेकंड इक्वेशन को देखो, s है, हाँ है, u है, हाँ है, t है, हाँ है, a निकालना है, हाँ बिल्कुल निकालना है, और t है, हाँ है। तो मैं सेकंड इक्वेशन यूज करूंगा, ठीक है। थर्ड इक्वेशन में भी v आ गया, v आ गया तो v मेरे पास में है नहीं। सो सेकंड इक्वेशन यूज की, using second equation of motion, uh, s is equals to ut plus half at square. So s कितना है 20 is equals to u कितना है 0 into time 2 plus half into a into t का square, that is 2 का square, ठीक है। तो 20 ये हो गया 0 half into normal division ही है और कोई दिक्कत नहीं है, ये कैंसिल हुआ, ये भी कैंसिल हुआ, सो a कितना आया 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। ये क्यों कर रहे हैं देखते हैं आगे। अब यहां से यहां तक 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर आया, मेरे को यहां से यहां तक का भी चाहिए, क्योंकि मेरे को अगर मेरे पास में यहां पे निकालना होता तो मेरे को ये प्रूव करना पड़ेगा कि कांस्टेंट एक्सेलरेशन से मूव कर रही है। अगर यहाँ पे 10 वैल्यू आ गई, यहाँ पे 20 वैल्यू आ गई, तो क्या ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन होगा? तो मैं क्या यहाँ पे इक्वेशन ऑफ मोशन पूरे के लिए यूज कर सकता हूँ? नहीं ना। तो मेरे को यहाँ पे और यहाँ पे यही वैल्यू लानी पड़ेगी ताकि मैं इसका कांस्टेंट एक्सेलरेशन प्रूव कर सकूं, ताकि मैं यहां से यहां तक उस ए को 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर ले सकूं, ठीक है। सो हमें अब यहां से यहां तक एक्सेलरेशन निकालना पड़ेगा, ठीक है।
सो, अब मेरे पास में यहाँ पे क्या क्या डेटा गिवन है, टी गिवन है, एस गिवन है, बस। अब मेरे को इनिशियल वेलोसिटी भी निकालनी पड़ेगी। सो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे इस मोशन की इसकी फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ से यहाँ तक तो ये पहुँच गया ना यहाँ पे, इसके बाद में हमने इस वाले मोशन को जज किया, तो इस मोशन के लिए ये वाली वेलोसिटी या फिर इस मोमेंट के लिए ये वाली वेलोसिटी या फिर इस डायग्राम, इस वाले डायग्राम के लिए, इस वाले फ्रेम के लिए ये वाली वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी और इस वाले फ्रेम के लिए ये फाइनल वेलोसिटी, ठीक है। तो ये फाइनल वेलोसिटी निकालते हैं अपन v is equal to u plus a t से। अब तो फर्स्ट इक्वेशन यूज कर सकते हैं ना, तो v is equal to u कितना है 0 प्लस a कितना है, a अभी आया 10 प्लस इंटू 10 t 2 सेकेंड्स, तो v कितना आया 20 मीटर्स पर सेकेंड। अब ये फाइनल वेलोसिटी कितनी किसके लिए है, देखो ये फाइनल वेलोसिटी किसके लिए, इसके लिए। अब इसके लिए तो इनिशियल हो गई, ठीक है, पागल बना रहे हम क्वेश्चन वाले को, ठीक है। सो इसके लिए इनिशियल वेलोसिटी हो गई, सो इसको ले लो आप u, u is equal to कितना आ गया 20 मीटर्स पर सेकेंड। अब t is equal to 4 second आ गया और s is equal to 160 metre आ गया। ये निकालना है हमें वापस से second equation of motion, s is equal to u t plus half a t square. तो s कितना है 160 is equal to u कितना है 20 into t 4 plus half into a कितना है, a तो निकालना ही है, इंटू टी का स्क्वायर that is 4 का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ तक आई बात समझ में। अब आगे 160 is equal to 80 plus half into a into 4 into 4, ठीक है। इसको उधर भेजा 6, 160 माइनस 80 हो गया, half into a into 4 into 4, इसको सॉल्व किया तो ये 2 से मल्टी कैंसिल हो गया, 80 is equal to a into 4 into 2, इसको सॉल्व किया 40 टाइम्स, ये हुआ 10 टाइम्स। तो यहाँ पे भी ए कितना आ रहा है 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर। तो हमारे पास में प्रूव हो गया कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, ठीक है। ये प्रूव करने के लिए इतनी सारी रामायण करनी पड़ी, ठीक है। अब हम निकाल सकते हैं वहां की फाइनल वेलोसिटी, ठीक है। ये लिख लिया होगा आपने, आई होप आपने लिख लिया होगा ये, है ना। अब फाइनल वेलोसिटी निकालते हैं वहां की। देखो u कितना है, यहाँ से यहाँ तक जज कर रहा हूँ तो u कितना है 0 मीटर्स पर सेकेंड, और v तो निकालना है, और अब मेरे पास में देखो एक्सेलरेशन भी गिवन है 10 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर, और टाइम गिवन है मेरे पास में कितना है 7 सेकेंड्स। क्वेश्चन में दे रखा है 7 सेकेंड्स फ्रॉम स्टार्ट पे, स्टार्ट से आप फाइनल वेलोसिटी निकालो, ठीक है। तो first equation of motion use कर लूँ भैया, वही तो है मेरे पास में।
उसी से तो मिल पाएगा मेरे को ये, है ना। सो यू कितना है 0 प्लस ए कितना है 10 इंटू सेवन, सो वी कितना आ जाएगा फाइनली 70 मीटर्स पर सेकेंड। सो ये ऐसे घुमाया हम, हम, हमें एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाले ने, ठीक है। मगर आंसर क्वेश्चन बहुत सिंपल था, थोड़ा बहुत दिमाग लगाने की जरूरत थी बस, और कुछ नहीं था, ठीक है। सो इससे हमें ये पता चलता है कि हमें ये भी प्रूव करना होता है कि एक्सेलरेशन हमेशा कांस्टेंट होता है। अगर मेरे पास में ऐसा नहीं होता तो मैं थोड़ी और कॉम्प्लेक्सिटीज होती इस एक्सेल या फिर इस फाइनल वेलोसिटी को निकालने के लिए, ठीक है। अब चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है मेरे पास में, एट्थ ना, एट्थ क्वेश्चन है, a car starts from rest and moves along the x axis with a constant acceleration of 5 meters per second square for 8 seconds. If it then continues with constant velocity, then what distance will it covers in 12 seconds since it started from rest? वापस से पढ़ो पॉज करके एक बार, ठीक है। चलो वापस से पढ़ लिया, पढ़ लिया, पढ़ लिया, ठीक है। सो, मेरे को, मेरे को क्या दे रखा है, car starts from rest and moves along x axis. देखो वाई एक तो ये होती है और ये होती है, ये होती है एक्स एक्सिस और ये होती है वाई एक्सिस, ठीक है। सो ऐसे चल रही है, इस डायरेक्शन में चल रही है, ठीक है। ये तो पता ही है ना, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स होते हैं ये। ये एक्स एक्सिस होती है तो एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रही है, ठीक है, ऐसे मूव कर रही है। और आ, क्या गिवन है, a car starts from rest, तो इनिशियल वेलोसिटी हो गई 0, moves along a straight line along x axis, uh, with a constant acceleration of 5 meters per second square, ठीक है। और फॉर 8 सेकेंड्स तक, यहां से यहां तक मान लो 8 सेकेंड तक ये इसी एक्सेलरेशन से चली, ठीक है। और उसके बाद एंड कंटिन्यूज एंड, उसके बाद में 8 सेकेंड के बाद में वो कंटिन्यू करती है कांस्टेंट वेलोसिटी से। मान लो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी है और यहाँ पे मान लो इसकी वेलोसिटी हो गई v, तो उसके बाद में ये v ही वेलोसिटी से चलेगी। अगर यहाँ पे भी मानी तो v, यहाँ पे भी मानी तो v, उसके बाद में कांस्टेंट वेलोसिटी हो गई उसकी जहाँ जो यहाँ पे हो गई थी, ठीक है। अब then what distance will it cover in 12 second, यहां से यहां तक 8 सेकेंड्स और यहां से यहां तक 12 माइनस 8 that is 4 second, ठीक है। तो यहां से यहां तक 8 सेकंड तक चली और यहां से यहां तक 4 सेकंड तक चली, तो 8 सेकंड में एक्सेलरेटेड मोशन और 4 सेकंड्स में यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। तो हमें यहाँ की डिस्टेंस अलग निकालनी है, यहाँ की डिस्टेंस अलग निकालनी है, फिर उनको ऐड करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे u गिवन है 8 मीटर्स पर सेकेंड, a गिवन है 5 मीटर्स पर सेकेंड स्क्वायर और t गिवन है 8 सेकेंड। तो कौन सी इक्वेशन यूज करूँ s निकालने के लिए? ये वाली, दोनों में से कौन सी, क्योंकि v गिवन है नहीं तो ये तो यूज कर नहीं सकता, ये वाली बची, ठीक है। So s is equal to U T plus half A T square, Using second equation of motion, S is equals to U कितना है, 0 into time 8 plus half into 5 into 8 का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया 0 plus half into 5 into 8 into 8, ये 4 टाइम्स कैंसिल, ये हुआ 20, 20 into 8, 160 मीटर। तो यहाँ से यहाँ तक 160 मीटर्स हुए, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक कितने हुए, 160 मीटर्स। अब मेरे को यहाँ से यहाँ तक का भी निकालना। अब कांस्टेंट वेलोसिटी है, सो मैं कांस्टेंट वेलोसिटी के लिए डायरेक्ट displacement इनटू टाइम वाला formula, displacement, uh, displacement into time वाला फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ। कांस्टेंट वेलोसिटी की ये फॉर्मूला होता है ना मेरे पास में, velocity is equal to, sorry, displacement is equal to, uh, velocity into time. शायद मैं अभी पहले वेलोसिटी अपॉन टाइम बोल दिया था, या फिर वेलोसिटी को displacement, displacement अपॉन टाइम बोल दिया था, है ना, वही होता है ना। So displacement is equal to velocity into time लिख सकता हूँ, ठीक है। यहाँ तक आई बात समझ में। So displacement is equal to velocity into time, तो S is equal to V T लिख सकता हूँ for constant, uh, velocity, for constant velocity, for constant velocity, ठीक है। सो यहाँ से यहाँ तक कांस्टेंट वेलोसिटी कितनी है, v। सो यहाँ पे s कितना हो जाएगा, v into t, that is v into, uh, time दे रखा है 4 सेकेंड्स, तो 4v हो गया मीटर्स। अब v, v आया मेरे पास, न्यूमेरिकल वैल्यू आई क्या, सो यहाँ पे मेरे को v भी निकालना पड़ेगा। V कैसे निकालूँगा, इस वाले मोशन से, ठीक है। देखो कैसे निकालते हैं, using first equation of motion, v is equal to u plus at है ना, v is equal to u plus at, v निकालना है ना, तो v is equal to u कितना है 0 प्लस a कितना है 5 और t कितना है यहाँ से यहाँ तक 8 सेकेंड्स। सो v कितना हो गया 40 मीटर्स पर सेकेंड, ठीक है। सो यहाँ पे v कितना आया 40 मीटर्स पर सेकेंड, उसके बाद में तो कांस्टेंट ही है 40 ही रहेगा, ठीक है। सो यहाँ पे v की वैल्यू कितनी आई 40 metres per second. So S is equal to कितना हो जाएगा 4 into forty, that is 160 metres. तो यहाँ पे भी 160 है और यहाँ पे भी 160 है, ठीक है। सो इसको और इसको फिर ऐड करना पड़ेगा, तो टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस या फिर total displacement Is equal to S total, S को ऐसे लिखूं मैं तो कितना होगा 160 प्लस 160, दोनों का 160 plus 160 is equal to 320 metre. So total displacement आया मेरे पास में ये सब, ठीक है। सो ये सारे 8 क्वेश्चंस थे हमारे पास में आज equations of motion के बेसिस पे, ठीक है। सो आज हमने क्या क्या पढ़ा, सारे क्वेश्चंस पढ़े, सारी question practising की। I hope आपको समझ में आए होंगे सारे क्वेश्चंस कैसे यूज करते हैं, कैसे क्रॉस चेक करते हैं, कैसे सर्कमस्टांसेस के हिसाब से कौन सी equation of motion use करते हैं, या फिर कैसे डेटा के हिसाब से कौन सी equation of motion use करते हैं, ठीक है। सो ये समझ में आया। देखो यहाँ से यहाँ तक 160, यहाँ से यहाँ तक भी 160, तो टोटल डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक 8 प्लस 4 that is 12 seconds में कितनी होगी, 160 प्लस 160 that is 320 metres, ठीक है। तो ये भी एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का क्वेश्चन था। I hope आपको समझ में आ गए सारे क्वेश्चन। सो अभी तक के लिए equations of motion हमारी सारी कंप्लीट होती है, equation of motion के equation of motion के question practising भी कंप्लीट होती है। अब हम आगे खाली 2 lecture बाकी है हमारे बस, अगले lecture में हम start करने के करेंगे ग्राफिकल मेथड और यूनिफॉर्म सर्कुलर motion. उसके बाद में हम उनके question practising करेंगे अगले lecture में उसके। सो, इसके बाद में बस 2 lectures और आएंगे इस चैप्टर के, मोशन चैप्टर के। उसके बाद में हमारा मोशन चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। सो I guess ये 8th lecture था ना, नाइन्थ और टेन, 10 lectures में हमने ये चैप्टर कंप्लीट करें, करना है, ठीक है। सो अभी तक के लिए सारा lecture रैप अप होता है। अच्छा लगा हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं लगा हो तो भी अच्छी बात है। Bye bye.